हेलो my dear students मेरा नाम है सुरभि वर्मा और आज हम लोग व्याकरण पढ़ेंगे। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि ये हमारी व्याकरण की पुस्तिका है, वर्तिका, ठीक है? इसमें हम पार्ट नंबर तीन पढ़ेंगे। पार्ट नंबर तीन है मात्राएँ, ठीक है? जो कि मैंने यहाँ लिखा हुआ है, व्याकरण का ये पार्ट नंबर तीन है, मात्राएँ, ठीक है? मात्रा शुरू करने से पहले हम लोग पार्ट नंबर एक और पार्ट नंबर दो पढ़ चुके हैं। पार्ट नंबर एक क्या था बच्चों? भाषा, यस। और पार्ट नंबर दो वर्णमाला, ठीक है? तो भाषा भाषा क्या होती है? भाषा जो हमारे भाव या विचार होते हैं, जब हम उसे प्रकट करते हैं दूसरे व्यक्ति के सामने तो हम उसे भाषा कहते हैं। अब मैंने आपको पिछली क्लास में समझाया था कि भाषा कैसे बनती है। तो सबसे पहली चीज़ होती है वर्ण, यस, जो कि हम लोग पार्ट नंबर दो में पढ़ चुके हैं, वर्णमाला, ठीक है। उसी से जो वर्ण होते हैं, वर्णों से शब्द बनते हैं, शब्दों से वाक्य और वाक्यों से भाषा बनती है, ठीक है। तो आज हम लोग पढ़ेंगे मात्राएं, ठीक है। तो सब लोग, सब बच्चे पेज नंबर चौदह पे आएंगे, वन फोर फोर्टीन, चौदह, ये पेज खोलेंगे सब लोग और हम लोग आज मात्राएं का चैप्टर पाठ पढ़ेंगे, ठीक है। मात्रा क्या होती है बच्चों, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि मात्रा क्या होती है? जो हमारे वर्णमाला होती है, वर्ण के दो भाग होते हैं जो कि हम पहले पढ़ चुके हैं, स्वर और व्यंजन, ठीक है। तो मात्रा बच्चों, स्वरों का जो रूप व्यंजन के साथ जुड़ता है उसे हम मात्रा कहते हैं, ठीक है। जैसे कि हम लोग पहली क्लास में पढ़ चुके हैं कि स्वर कौन-कौन से होते हैं, अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ, ये हमारे क्या होते हैं? स्वर। और व्यंजन क्या-क्या होते हैं? क, ख, ग, घ, च, छ, ज, झ, ट, प, म, ये सारे। तो 33 व्यंजन होते हैं और ड के नीचे बिंदी और ढ के नीचे बिंदी, ढ और ढ, ये हमारे अतिरिक्त व्यंजन में आते हैं। तो हमारे पूरे कितने व्यंजन होते हैं? 35 व्यंजन, ठीक है। तो जो मात्रा होती है, स्वरों का जो रूप व्यंजन के साथ जुड़ता है उसे मात्रा कहते हैं, ठीक है। तो स्वरों का सबसे मूल रूप क्या होता है, ये मैंने ब्लैक बोर्ड पे लिखा हुआ है।
ये हमारे स्वरों के मूल रूप होते हैं। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ए, ओ, औ। ये हमारे स्वरों की, स्वरों का मूल रूप होता है। अब बच्चों आपको बहुत ध्यान से ये देखना पड़ेगा, हर स्वर की एक मात्रा होती है और उस मात्रा को हम लोग व्यंजन में प्रयोग करते हैं और उसी से हमारा शब्द बनता है। तो आज इस पाठ में आपको सिर्फ ये ध्यान देना है कि हमारे स्वर कौन से हैं और उसकी मात्रा कैसे होती है। सिर्फ आपको इतना ही ध्यान में रखना है, ठीक है। जैसे कि पहला स्वर है अ। अब बच्चों अ की कोई भी मात्रा नहीं होती है, ठीक है, ये बिना मात्रा वाले होते हैं, ठीक है, इसमें आपकी कोई मात्रा नहीं होती। क्या आप मुझे बिना मात्रा वाले कुछ शब्द बता सकते हैं? बता सकते हैं? जैसे कि घर, नल, ठीक है बच्चों, तो ये हमारे बिना मात्रा वाले शब्द हैं। जो अस्वर है उसकी कोई भी मात्रा नहीं होती है, ठीक है। अब हम आते हैं आ, ठीक है। आ को हम कैसे लिखेंगे? ये, इसकी मात्रा ऐसे होती है, ठीक है। आ, क्या इससे आप मुझे शब्द बता सकते हैं? ठीक है, कान, मकान। आपको एक चीज और ध्यान देनी है, जो आ की मात्रा है वो हमेशा व्यंजन के बाद आती है। यस, आपको बहुत ध्यान देना पड़ेगा, जो आ की मात्रा है वो व्यंजन के बाद आती है, ठीक है। जैसे कि क में आ की मात्रा जोड़ न बना कान, म जोड़ क जोड़ आ जोड़ न मिलके क्या बना? मकान, ठीक है। अब हम तीसरे स्वर पे आते हैं जो कि है ई, छोटी ई। इसे हम कैसे लिखते हैं? ऐसे, ठीक है। तो बच्चों आपको ये ध्यान देना है, जो ई, छोटी ई की मात्रा है वो हमारे व्यंजन से पहले लगती है, ठीक है। जैसे कि शब्द लिया हम लोगों ने किताब, तो क्या आप देख रहे हैं कि ये छोटी ई की मात्रा व्यंजन के आगे से आई है, ठीक है? तो आपको ये ध्यान देना है कि छोटी ई की मात्रा व्यंजन के आगे से आती है, ठीक है? अब हम दूसरी पढ़ेंगे, बड़ी ई की मात्रा। इसे हम कैसे लिखते हैं? ऐसे। बड़ी ई की मात्रा हम लोग कैसे लिखते हैं? जो व्यंजन के पीछे से आती है, ठीक है? ऐसे। क्या बड़ी ई की मात्रा से आप मुझे कोई शब्द बता सकते हैं? यस, हम लिखेंगे म, छ और ली। आपने ये चीज देखी, ये व्यंजन के बाद में हमने बड़ी ई की मात्रा लगाई है, ठीक है? अब एक चीज ध्यान दीजिए बच्चों, छोटी और बड़ी मात्रा में आप लोग कैसे पता करेंगे कि छोटी मात्रा है या बड़ी मात्रा है? तो मैं आपको एक छोटी सी एक हिंट देती हूँ। किताब, हाँ, और कील। तो जब हम छोटी कोई मात्रा लगाते हैं तो हम उन शब्दों को जल्दी बोलते हैं, जैसे कि किताब, किसान। तो ये वर्ड, ये जो शब्द है उसको हम जल्दी बोल रहे हैं। तो जब हम जल्दी बोलते हैं तब इसमें कौन सी मात्रा लगती है? जी हाँ, छोटी, ठीक है। और वही चीज़ जब हम बड़ी मात्रा लगाएंगे, बड़ी ई की मात्रा, कैसे पता चलेगा? उस शब्द को हम थोड़ा सा खींचते हैं, ठीक है, जैसे कि मछली, है ना, और क्या हो सकता है, इडली। तो हम ये वर्ड, ये अक्षर को हम खींच रहे हैं जिसमें हमने मात्रा लगाई है। तो ये आपका एक हिंट है कि जो जब हम छोटी मात्रा लगाते हैं तो उस शब्द को हम लोग जल्दी बोलते हैं, और जब हम बड़ी मात्रा लगाते हैं तो उस शब्द को हम खींचते हैं, ठीक है। अब हम आते हैं उ, छोटा उ। अब हम इसे कैसे करते हैं? जो व्यंजन के नीचे लगता है हम इसे गोल घुमाते हैं और बाएं की तरफ लेके जाते हैं, बाएं। देखिए ये, ये आपकी, जैसे ये आपका ब्लैक बोर्ड है या ये आपकी कॉपी है, ठीक है। तो दाएं मतलब राइट, दाएं मतलब राइट और बाएं मतलब लेफ्ट। तो हम ऊ की मात्रा को कैसे, कैसे लिखेंगे? हम इसे गोल घुमाते हैं और बाएं की तरफ मतलब लेफ्ट की तरफ लेके जाते हैं, ठीक है। क्या आप मुझे इससे कोई शब्द बता सकते हैं ऊ से, छोटे ऊ से? यस, प में छोटे ऊ की मात्रा और ल मिलके क्या बना? पुल, ठीक है।
ये बना हमारा छोटे ऊ से पुल, ठीक है? अब हम कर आते हैं बड़े ऊ की मात्रा के पास। बड़े ऊ की मात्रा को भी हम व्यंजन के नीचे ही लिखते हैं, लेकिन इसे गोल घुमा के हम नीचे की तरफ खींचते हैं। ये हमारा बड़े ऊ की मात्रा है, ठीक है? अब क्या मुझे इससे आप एक शब्द बना सकते हैं बड़े ऊ की मात्रा से? क्या शब्द बनेगा? ये वर्ड तो सब, ये शब्द तो सभी को पता है, सूरज, सूरज, ठीक है? तो बेटा इसमें भी आपने ये देखा होगा, ये छोटी मात्रा है, ये बड़ी मात्रा है। जब मैंने छोटी ऊ की मात्रा लगाई तो मैंने क्या बोला? पुल। मैंने ये शब्द जल्दी बोला तो इसमें इसलिए छोटी मात्रा आएगी। और सूरज, क्या लिखा? सूरज, तो इसमें बड़े ऊ की मात्रा आएगी, ठीक है? अब हम आते हैं री, ठीक है? री की मात्रा को हम लिखते हैं ऐसे, जैसे आप इंग्लिश में लिखते हैं, इंग्लिश अल्फ़ाबेट में सी, वैसे ही ये व्यंजन के नीचे आता है एक छोटा सा सी। ये आपका हिंट है, ठीक है, कि आपको मात्रा री की ऐसे बनानी है, छोटा सा सी, ठीक है? तो इससे हम लोग कौन सा शब्द बना सकते हैं, क्या आप मुझे बता सकते हैं? हम बना सकते हैं इससे म, री की मात्रा और ग। क्या बना? मृग। क्या बना? मृग। मृग मतलब हिरण, ठीक है? तो मृग का पर्याय है हिरण, तो ये री की मात्रा है, मृ, मृग, ठीक है बच्चों? अब हम आते हैं ए। ए से एड़ी होती है, तो इसे हम कैसे लिखते हैं? इसकी मात्रा होती है ऊपर ऐसे, ठीक है, ए। अब इससे कैसे शब्द बनेगा, कैसे बन सकता है, कौन सा शब्द बन सकता है ए से? केला। क्या बनाएंगे हम लोग? केला, केला, ए, ए, के, केला, ठीक है। अब हम आते हैं ए। इसकी मात्रा बच्चों हम लिखते हैं व्यंजन के ऊपर ऐसे हम दो बनाएंगे, ठीक है। ये होता है ऐ। ये क्या है? ऐ। इससे हम लोग क्या बना सकते हैं शब्द? पैर। क्या बना सकते हैं? पैर। आपको सभी को पता है पैर मतलब हमारे लेग्स, है ना? तो इससे क्या बनेगा? पैर, ए, ठीक है। तो ये आपकी ए की मात्रा है, ठीक है। अब दूसरा आता है हमारा ओ। ओ कैसे बनाएंगे? ये देखिए, एक नीचे और एक ऊपर, ये हमारी ओ की मात्रा होगी। तो इससे हम लोग क्या शब्द बना सकते हैं?
म में ओ की मात्रा और र मिलके क्या बना? मोर। I think सभी को पता है कि मोर कौन है? मोर हमारा राष्ट्रीय पक्षी है। तो इसमें हम लोगों ने म में ओ की मात्रा मो, र, क्या बना? मोर। यस। और हमारा अब आता है औ। औ में हम कैसे लिखेंगे? एक नीचे और ये दो ऊपर, ये बनेगा औ। क्या बनेगा? औ। तो इससे हम कौन सा एक शब्द बना सकते हैं? कौवा। क्या बना सकते हैं? कौवा। ठीक है, तो I hope आप लोग को समझ में आया होगा कि मा, मात्रा किसे कहते हैं। मात्रा स्वरों का वो रूप जो व्यंजन के साथ जुड़ता है उन्हें हम मात्रा कहते हैं। आपने ये चीज़ देखी होगी, सारे व्यंजनों के साथ हम लोगों ने एक स्वर की मात्रा जोड़ी है ताकि एक शब्द बने। ठीक है, तो क में आ की मात्रा का, की में छोटी ई की मात्रा की, म ल में बड़ी ई की मात्रा ली, प में छोटी उ की मात्रा पु, स में बड़े उ की मात्रा सु, म में री की मात्रा मृ, क में ए की मात्रा के, प में ए की मात्रा प, म में ओ की मात्रा मो और क में औ की मात्रा कौ। तो आप लोग को समझ में आया होगा। इस पाठ में आपको सिर्फ ये ध्यान देना है बच्चों कि स्वर कौन से हैं और उन स्वरों की मात्राएं कैसे होती है, ठीक है, और उससे बनने वाले हमारे शब्द। ठीक है, अब सब लोग अपने पुस्तिका में देखेंगे पेज नंबर 1414, उसमें कुछ चित्र दिए हैं और उस चित्र के साथ आपको कुछ मात्राएं भी दी हुई हैं, तो हमें उसको कैसे बोलना है वो हम लोग आज देखेंगे। जैसे कि फ ल फल, अब उसमें जब बड़े उ की मात्रा लगा दी तो वही क्या बन गया? फूल। क्या बन गया? फूल। ऐसे ही देखिए आगे ज ल जल, लेकिन इसमें जब ए की मात्रा लगा देंगे तो क्या बन जाएगा? जेल। क्या बन जाएगा? जेल। फिर हम लिखेंगे मग। देखिए नीचे लिखा है मग, म ग मग। जब म में हम री की मात्रा डालेंगे, ये वाली, जब हम ये वाली मात्रा डालेंगे री की, तो क्या बनेगा? मृग। मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ कि मृग एक हिरन को बोलते हैं, ठीक है। फिर घ ट घट, ठीक है, इसमें जब हम आ की मात्रा जोड़ेंगे घ में तो क्या बन जाएगा? घाट, ठीक है। तो अब दूसरे पेज पे आइए, पेज नंबर एक और पाँच पंद्रह।
इसमें मात्राओं का व्यंजन के साथ प्रयोग, ठीक है? इसमें आपको कुछ व्यंजन दिए हुए हैं, सारे व्यंजन दिए हुए हैं। हम सारे व्यंजन तो नहीं पढ़ेंगे, ये आप लोग घर में भी पढ़ सकते हैं, लेकिन इसमें कुछ कुछ व्यंजन हैं जिसमें जिसमें हम सारी मात्राएँ लगाएँगे और उसे कैसे बोलते हैं वो देखते हैं, ठीक है? सबसे पहला व्यंजन हम लेंगे क। क, का, की की, कु कु, क्री, के, कई, को, कौ। आपको समझ में आया? अभी हम लोगों ने एक व्यंजन में सारी मात्राएँ लगा दी। तो अभी आपने उसकी ध्वनि सुनी, आवाज़ सुनी कि वो कैसे बोलते हैं, ठीक है? अब हम लेते हैं च, ठीक है? च, चा, ची ची, चु चू, चे चे, चो, चौ, ठीक है? ऐसे ही आपको अभी जब आप घर में हैं बच्चों तो आप लोग को ये सारे बोलने हैं, जितना आप बोलेंगे उतना आपको अच्छे से समझ आएगा, ठीक है? अब आप टर्न करेंगे page page number one six sixteen, सोलह पे आएँगे, एक छः सोलह, ठीक है? बेटा एक चीज़ आपको और ध्यान रखना है, जितने भी व्यंजन हैं हमारे, उस सारे व्यंजनों में जितनी भी मात्राएं रहती है, या तो वो व्यंजन के बाद में आती है, या आगे से आती है, या पीछे से आती है। सिर्फ र एक ऐसा व्यंजन है जिसमें आपको मात्रा यहाँ लगानी रहती है। जैसे कि मैं व्यंजन लिख रही हूँ, ये र, तो जब र में हम छोटे ऊ की मात्रा लगाएंगे और बड़े ऊ की मात्रा लगाएंगे तो हम इस व्यंजन को ऐसे लिखते हैं, ठीक है? बाकी सारे व्यंजन नीचे आएंगे, पीछे से आएंगे, आगे से आएंगे, यहाँ से, ठीक है? लेकिन सिर्फ एक रू, र एक ऐसा व्यंजन है जिसमें हम बीच में से ये मात्रा लगाते हैं, ठीक है? तो एक ध्यान देने वाली बात हम लोग बस पढ़ेंगे। अ की कोई मात्रा नहीं होती, जो अ है स्वर उसकी कोई मात्रा नहीं होती, ये बिना मात्रा वाले होते हैं। और आ, ई, ओ और औ की जो मात्राएँ हैं वो व्यंजनों के बाद लगती हैं, ठीक है? I hope आपको ये चैप्टर समझ में आ गया होगा, ठीक है? धन्यवाद।